अरे आजा भाई दुग्गल, आजा।
मुझे बचा ले यार, मुझे बचा ले, मैं बहुत संकट में हूँ।
लगता है इसके पीछे खुजली वाला के खुजली वाला कुत्ता पड़ गया। lapatti, दरवाजा बंद कर दे।
अरे नहीं यार, दरअसल दुग्गलन किसी के साथ भाग गई।
अरे राम रे।
अब तक उसका कुछ पता नहीं चला किस हरामजादे के साथ भागी है। एक बार पता चल जाए तो मैं उसे भूत बना दूँगा मारते मारते।
तो रोटा काय को है? वो हनीमून पे गई होगी उसके साथ। मौज मस्ती करके वापस आ जाएगी। तू टेंशन मत ले।
बात यह है कि मेरी सास ने मुझ पर मर्डर का केस ठोक दिया अपने पति का। अगर वो ज़िंदा रहेगी तो ससुरी बिना बात के मुझे जेल करवा के ही रहेगी।
जब मर्डर का केस लग ही गया है तो एक मर्डर कर ही दे दुग्गल, अपनी सास को टपका दे।
अरे नहीं, इतना गूदा कहाँ है मेरे में? तुझे तो वैसे भी पता है मैं कितना शरीफ आदमी हूँ। मेरी शरीफाई का फ़ायदा उठाकर मेरी बीबी भाग गई।
तो अपना ये दुखड़ा हमारे सामने क्यों सुना रहा है यार? अंदर की बातें मत कर, मेरी बीवी भी सुन रही है।
तुम तो सीएम के आदमी हो, उनसे थाने में एक फ़ोन करवा दो, ये केस ही खत्म हो जाएगा।
लगता है पूरे क्षेत्र को ही पता चल गई है ये बात।
डैड, स्कूटर वाली बात ना पता चल जाए कहीं।
चुप, नालायक।
तू मेरा ये काम करा दे यार, मैं अपनी जीवन की पूरी सेविंग जो दस लाख है वो तुझे पूरी दे दूँगा।
हे राम, दस लाख! ये अपनी मर्ज़ी से करेगा तो ठीक है, वरना इसकी हड्डियाँ तोड़ कर मैं करवा दूँगी दुग्गल जी आपका काम।
दुग्गल, समझ ले तेरा काम हो जाएगा। कल थाने चल मेरे साथ। क्यों रे भिखमंगे, दो लाइन तो सही बोल नहीं सका, मुझे पुलिस वालों से पिटवा दिया। ऊपर से मेरे दहेज की गाड़ी भी सीज हो गई तेरे चक्कर में।
मैंने बोला था, लेकिन वो मुझे सीएम मानने को तैयार ही नहीं हुआ।
भिखारी की नपुंसक औलाद अगर फ़ोन पे अपनी आवाज़ में ही भीख मांगेगा तो कौन मान लेगा तुझे कि तू YOGI बाबा बोल रहा है?
साहब, मैं पुलिस का नाम सुन के होपलेस हो जाता हूँ। आपको पहले बताना भूल गया था।
होपलेस नहीं होता, तेरे अंदर का भिखारी बाहर आ जाता है।
हाँ, ये तो महसूस होता है मुझे भी।
सुन, एक दस लाख का काम आया है, पाँच लाख तेरे और पाँच लाख मेरे, लेकिन इस बार तेरे अंदर का भिखारी बाहर नहीं आना चाहिए, बल्कि YOGI बाबा आना चाहिए।
बिल्कुल नहीं आएगा। पाँच लाख के लिए मैं अपने अंदर के भिखारी को पहले ही मार डालूँगा।
तुझे इंस्पेक्टर साहब से बात करनी है, सीएम बन के काम सही से करना होगा तुझे।
थोड़ा केड़ा काम है, लेकिन पाँच लाख का मामला है। साहब, चिंता ना करो, कर लूँगा बात। अभी से रिहर्सल चालू कर देता हूँ।
और तू पुलिस स्टेशन के नज़दीक ही रहना, कोई गड़बड़ी हुई तो मैं संभाल लूँगा।
अरे लोखंडे, ये तो वही नमूना है ना जिसका कनेक्शन सीधा सीएम साहब से है।
जी सर, ये वही पाखंडी है।
मार्कंडे साहब, दुग्गल पर ये मर्डर का केस हटा दो, ये निर्दोष है। तेरे कहने से हटा दूं? तू कहीं का मुखिया है कि मुख्यमंत्री है? ये लो फिर मुख्यमंत्री से बात करो स्पीकर पे।
यह कौन मूर्ख पुलिस वाला है जो कल से बार बार मेरा फोन काट रहा है?
Sorry sir, sorry sorry sir, sorry, जय हिंद सर। सर मार्कंडे बात कर रहा हूँ सुभाष नगर थाने से।
यह तुम्हारे पुलिस थाने में क्या हो रहा है? देखिए, मेरे रहते भ्रष्टाचार नहीं चलेगा। ये बात कान खोल के सुन लो तुम, नहीं सुधरोगे तो अभी बुलडोजर चलवाता हूं।
सर जी, सर जी माफ कर दीजिए, सॉरी सर, सॉरी।
कान खोल कर सुनो तुम, रिश्वत खाने वाला कोई भी बख्शा नहीं जाएगा।
जी सर, जी सर,
भ्रष्टाचारियों को अंदर का रास्ता दिखा दिया जाएगा तथा एक एक की अवैध प्रॉपर्टी को जब्त किया जाएगा, वह बुलडोजर द्वारा क्षतिध्वस्त किया जाएगा।
जी सर, जी सर, जी सर, जी सर। लेकिन सर यहाँ कोई रिश्वतखोर नहीं है, मैं अपना काम बिल्कुल ईमानदारी से निभा रहा हूँ।
बता रहा हूं, गुनाहगार भले ही छूट जाए लेकिन कोई बेगुनाह फंसने ना पाए।
जी सर, जी सर,
यह दुग्गल ईमानदार आदमी है, इसको इसकी दुष्ट सास द्वारा फंसाया गया है।
जी सर, जी सर,
इसका केस खत्म कर दो थाने से, वह इसकी सास को महिला पुलिस द्वारा अरेस्ट करवाओ।
जी सर, जी सर, बिल्कुल अभी कर देता हूँ सर। ओके सर, आप चिंता ना करें सर, आज इसकी सास का ससुर याद दिला देगा ये मार्कंडे।
देखी मेरी पावर, हल्के में ले रहा था मुझे कल तू।
सॉरी सर, सॉरी, मैंने अनजाने में आपको कल पेल दिया। सॉरी सर, आप खड़े क्यों सर? बैठ जाइए, बैठ जाइए, मैं समोसा और चाय लेके आता हूँ आपके लिए।
वाह यार, तूने तो आज गर्व फील करा दिया मुझे। ऐसा लग रहा है आने वक्त में मैं इस शहर का डॉन बनने वाला हूँ।
तू डॉन नहीं, डॉन का बाप बन, अपनी ही सरकार है।
सर, आप लोगों के मनोरंजन के लिए टीवी चलाऊं जब तक आपका काम हो रहा है तब तक।
अबे मूर्ख, जल्दी चला, YOGI बाबा की नई न्यूज चला, मैं सिर्फ वही देखता हूँ। हाँ हाँ चलाओ चलाओ, सर के लिए न्यूज चलाओ।
जहां पर भारत के हर नागरिक को दुनिया में सम्मान मिलता है, उसके पासपोर्ट की कीमत होती है।
सर ये देखिए, सीएम साहब का लाइव भाषण चल रहा है।
सीएम साहब का लाइव भाषण कितनी देर से लाइव आ रहे हैं लोखंडे ये?
आधे घंटे से सर।
अगर आधे घंटे से सीएम साहब यहाँ लाइव भाषण दे रहे हैं तो हमसे कॉल पर बात कौन कर रहा था? लोखंडे, दाल में कुछ काला है, दोनों को पकड़ के अंदर डाल। साहब साहब साहब, मेरी मट्टी मारी गई थी जो मैंने आपका चूतिया गांठने की कोशिश की, इस बार छोड़ दो साहब। पहले ये बता, ये कौन चिरकुट है जो सीएम साहब की आवाज में बात कर रहा था? वो एक भिखारी है साहब, पुलिस स्टेशन के पीछे ही बैठा है। लोखंडे, पकड़ के ला उसको। हाँ भाई, सीएम साहब की नकल तू ही करता है।
साहब, इसने बोला था ऐसे करने के लिए, पांच लाख देने का वादा किया था।
एक बार को तो मुझे लगा सच में ही सीएम साहब बात कर रहे हैं। टैलेंट तो है तेरे में, लेकिन तू उसका गलत यूज कर रहा है।
सही यूज कैसे होगा साहब, आप ही बता दीजिए, यो तो फ्रॉड निकला।
अभी बताता हूँ, टेंशन क्यों ले रहा है। लोखंडे, तीनों को लॉकअप में डाल के उल्टा लटका दे और डंडा बरसा दे पेल के।
मैंने इस पर भरोसा ही क्यों किया? मैं तो और लंबा फंस गया यार।
काम तो मेरा भीख मांगने का ही सही था, पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी में इस बावली के कहने पे आ गया। <laughs>
जब विनाश का समय आता है तो बुद्धि उल्टी हो जाती है भाई लोग।
अब तो पुलिस वाले ने ही हमें उल्टा कर दिया।
लोखंडे शुरू कर और तब तक मारते रहना जब तक तीनों बेहोश ना हो जाए।
अरे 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 मर गए रे।